So hi friends, good morning. कैसे हो आप लोग? मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना, मैं भी ठीक हूँ। और फ्रेंड्स, आज के ब्लॉग में मैं जो है ना, ब्लॉग एक्चुअली नहीं, एक्चुअली ये recipe ब्लॉग है। तो आज के ब्लॉग में मैं आप लोग के साथ शेयर करने वाली बहुत ही स्पेशल recipe. तो यहाँ पे देखिए, मैंने आलू जो है ना हल्का सा उबाल के मैंने जो है रख लिया है। और बहुत ही देखिए अभी नए आलू आ रहे हैं मार्केट में ना, तो बहुत ही हल्का इसको आलू को क्या करना है, धो के अच्छे से और पानी में ना उबाल लेना है। देखिए ऐसे छिलके उतर जाना चाहिए, मतलब इतना आपको उबालना है, पूरा नहीं उबालना है। जैसे हम थोड़ा आधा कच्चा हुआ रहता है ना आलू, उस तरह से जो है आलू को यहाँ पे उबाल के ले लिए हैं और इसके छिलके उतार लेंगे। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे मैंने खूब सारा प्याज कट किया है, यहाँ पे दो टमाटर और लहसुन और मिर्च है, और आलू के सारे छिलके जो है ना फ्रेंड्स मैंने यहाँ पे उतार के रख लिए हैं। तो यहाँ पे मैंने ले लिया है मिक्सी का बर्तन, और इसमें मैं क्या करूँगी ना, ये जो प्याज है, टमाटर है, मिर्च और लहसुन है ना, इन सभी का अच्छे से पेस्ट तैयार करूँगी। तो चलिए अब मैं बता ही देती हूँ कि आज मैं क्या बनाने वाली हूँ। तो फ्रेंड्स, आज मैं बनाऊँगी दही आलू की सब्जी। जी हाँ, तो आप लोग पूरा ना वीडियो ज़रूर देखिएगा, स्किप मत करिएगा, क्योंकि दही आलू की ये जो सब्ज़ी है ना, मैंने कई बार बनाया है और मेरे पूरे परिवार को बहुत पसंद आया है। तो यहाँ पे देखिए, ये जो टमाटर वगैरह सब था, मैंने इसको अच्छे से मिक्सर में पीस लिया है। यहाँ पे देखिए, मैंने गैस के ऊपर कढ़ाई अच्छे से गर्म कर लिया है। इसमें मैंने डाल दिया है सरसों का तेल। अब क्या करेंगे, ये जो आलू है ना, इसको हम सुनहरा इसमें फ्राई करेंगे। तो गैस यहाँ, गैस का जो फ्लेम है ना, मैंने तेज़ कर दिया है और इस तरह से चला चला के और अच्छे से आलू को सुनहरा होने तक हमें तेल में ना फ्राई करना है। यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, एक बात का खास ध्यान रखना है कि आलू हमें छोटे-छोटे लेने हैं। तो देखिए, जब तक आलू हमारा यहाँ पे फ्राई हो रहा है, यानी तल रहा है, तब तक हमने यहाँ पे देखिए जीरा और ले लिया है, बड़ी इलायची कूट के ले लिया, तेज़पत्ता ले लिया है, दालचीनी ले लिया है और काली मिर्च हमने सात आठ ले लिए हैं तड़के के लिए। तो आप वहाँ पे देखिए, यहाँ पे ना तड़के में लाल मिर्च का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, खड़ी वाली, बट मेरे पास नहीं था तो मैंने उसको स्किप कर दिया है। अब देखिए, आलू को मैंने ना सुनहरा जो है ना अच्छे से फ्राई करके ले लिया है। अब इसको एक प्लेट में निकाल लेंगे। और ये जो तेल है ना, थोड़ी इसकी मात्रा ज़्यादा लग रही है तो थोड़ा सा तेल मैं कम कर दूँगी और उसके बाद फिर से सेम कढ़ाई में हमें जो है सब्जी को बनाना है। तो यहाँ पे देखिए, तड़का जो मैंने निकाला था यहाँ पे मैंने तेल में डाल दिया है। इसको अच्छे से जलने देंगे और उसके बाद जो इतना पीसा हुआ, ये देखिए सब कुछ जो पेस्ट है ना पीसा हुआ, तो कढ़ाई में डाल देंगे। और गैस का जो फ्लेम है ना, यानी कि आँच कम रखेंगे यहाँ पे, क्योंकि देखिए डालने के बाद ना बहुत तेज़ तेल में छटकता है ये सभी चीज़ें। तो देखिए इसको अभी हम मीडियम आंच पे अच्छे से इसको हम भूनेंगे, यानी कि पकाएंगे।
तब तक हम मसाले निकाल लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए मैंने ले लिया है मीट मसाला, जो अक्सर मैं इस्तेमाल करती हूँ, बढ़िया इससे टेस्ट आता है सब्ज़ी का। और उसके बाद दो चम्मच देखिए मैंने मीट मसाला ले लिया, एक चम्मच के लमसम में हल्दी पाउडर, थोड़ा सा मैंने यहाँ पे जो है ना हींग ले लिया है। और उसके बाद यहाँ पे एक चम्मच मैंने ना भर के गरम मसाले ले लिया है। तो गरम मसाला लेना ही है क्योंकि इससे टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। उसके बाद इसको चलाते रहना है बीच बीच में। और फिर मैंने क्या किया ना, मसालों में देखिए पानी डाल दिया है और मसालों को मैंने अच्छे से गीला कर लिया। तो ये सभी चीज़ें हमारी भून चुकी हैं, तो डायरेक्ट हम इसमें डाल देंगे। उसके बाद फिर से मीडियम आंच पे इस मसाले को हम अच्छे से पकाएँगे। तो जब तक हमारे मसाले अच्छे से पक रहे हैं तब तक हम क्या करेंगे, जिस कटोरी में हमने देखिए मसाले निकाले थे ना, उसी में हम दही निकाल लेंगे। तो मार्केट से दस रुपये की जो डिब्बी आती है ना दही वाली, वो जो है लाना है और उसको देखिए इस तरह से अच्छे से घोल तैयार करें, यानी कि उसका पेस्ट बना लेना है, खड़ा नहीं रहना चाहिए दही। और यहाँ पे कम आंच पे ये देखिए अच्छे से ना दही को मसाले के साथ हमें जो है फेंट के अच्छे से मिलाना है। थोड़ा सा हम यहाँ पे इस तरह से पानी डाल देंगे और फिर इसको मिला के हम अच्छे से पकाएँगे। तो खुशबू तो बहुत ही इसमें से अच्छी आ रही है, मतलब आ रही थी, बहुत ही ज़्यादा जो है ना खुशबू अच्छी आ रही थी। और ये जो recipe है ना झटपट बन के तैयार हो जाती है। अगर आपका मन करता है ना कि झटपट कुछ बना के खाना, तो ये बहुत ही आसान है और चावल के साथ तो बहुत ही ज़्यादा ही टेस्टी लगता है। तो ये देखिए हमारे मसाले ना बहुत ही अच्छे से यहाँ पे पक रहे हैं। आज थोड़ा सा मैंने गैस का कम कर दिया है। और यहाँ पे देखिए मसालों ने ना तेल छोड़ दिया। जब मसाले तेल छोड़ देना तो समझ जाना चाहिए कि हमारे मसाले पक चुके हैं। अब सारा आलू जो मैंने फ्राई करके रखा था इसमें हम डाल देंगे और उसके बाद अच्छे से हमें इसको चलाना है। कम से कम एक मिनट तक आलू को क्या करना है ना, मसालों के साथ अच्छे से पकने देना है। तो ये देखिए मैंने चला चला के बहुत ही अच्छे से यहाँ पे मैंने पका लिया है। उसके बाद मैं इसमें डाल दूँगी आधा गिलास भर के पानी। तो पानी की मात्रा जो है ना मैंने यहाँ पे ज़्यादा नहीं रखा है, क्योंकि ग्रेवी हमें थोड़ी मोटी रखनी है, पतली नहीं रखनी है। तो इसलिए मैंने पानी की मात्रा यहाँ पे कम इस्तेमाल किया है। और साथ में जो है ना मैंने यहीं पे स्वाद के अनुसार मैंने नमक डाल दिया था, तो वो वीडियो मैं शूट नहीं कर पाई थी नमक डालते टाइम, तो मैंने नहीं दिखाया। तो फ्रेंड्स देखिए सिर्फ पाँच मिनट में ना हमारा ये दही आलू बन के तैयार हो गया है और बहुत ही अच्छा बना है। टेस्ट इसका बहुत ही लाजवाब था। और ये देखिए नज़दीक से देखेंगे कलर भी काफ़ी अच्छा है और टेस्ट भी काफ़ी अच्छा है। तो उम्मीद करती हूँ आज का recipe आप लोग को अच्छा लगेगा। वीडियो पसंद आई तो लाइक शेयर करिए, चैनल सब्सक्राइब करिए। Thank you.